Haldwani के बनभूलपुरा में हुई हिंसा के mastermind abdul malik को गिरफ्तार कर लिया गया है। बनभूलपुर हिंसा के mastermind abdul malik को पुलिस ने दिल्ली से गिरफ्तार किया। बता दें कि अब्दुल 8 फरवरी को हिंसा के बाद से ही फरार चल रहा था। abdul malik की गिरफ्तारी की पुष्टि उत्तराखंड पुलिस ने भी कर दी है। अब्दुल की गिरफ्तारी की जानकारी कुमाऊं रेंज के आईजी नीलेश आनंद भरणे ने दी।
abdul malik जो है जो जिसपे 82-83 कार्रवाई और हुई है और पुलिस काफी जोरों से उसको तलाश रही थी। आज पुलिस ने जो है नैनीताल पुलिस ने उसको जो है abdul malik को दिल्ली से अभी गिरफ्तार किया है।
और क्या रिमांड वगैरह होगी अब क्या आगे का क्या?
अब ये नैनीताल पुलिस जो है टीम अभी उस पर लगी हुई है और नैनीताल पुलिस जो है इसको जल्द ही जो है जो अपना कोर्ट में पेश करेगी।
बता दें कि haldwani के बनभूलपुरा क्षेत्र में अवैध रूप से बने मदरसे को ध्वस्त करने को लेकर हिंसा भड़क गई थी। ध्वस्तीकरण के दौरान लोगों ने प्रशासन के इस कदम का विरोध किया था। बाद में इस विरोध ने हिंसा का रूप ले लिया था। इस दौरान पुलिस के ऊपर जमकर पथराव भी किया गया था। इस हिंसा के दौरान कई पुलिसकर्मी घायल भी हुए थे। बता दें कि 8 फरवरी को इस हिंसा में अब्दुल को मामले का मुख्य साजिशकर्ता बताया जा रहा है। जिस जगह प्रशासन अतिक्रमण हटाने गया था वो जगह abdul malik के कब्जे में ही थी। इस हिंसा के दौरान करोड़ों की संपत्तियों को नुकसान भी हुआ है, जिसकी भरपाई के लिए abdul malik को नोटिस भी भेजा गया था। हालांकि हिंसा के बाद से abdul malik फरार चल रहा था। दरअसल haldwani के बनभूलपुरा इलाके के मलिक के बगीचे में सरकारी जमीन पर अवैध कब्जा किया गया था। हालांकि abdul malik को तो अब गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन अब भी कई आरोपी फरार हैं, जिनकी तलाश में पुलिस छापे मार रही है।
ये विवादित स्थल था, ये मुख्य रूप से विवादित स्थल ये था। आप देख पा रहे हैं मेरे पास, मेरे पीछे ये विवादित स्थल है जहां पर प्रशासन की पूरी कार्रवाई हुई। यहाँ बताया जाता है नीचे लोग रहते थे, ऊपर पढ़ाई करते थे, तमाम चीजें बताई जा रही हैं। दूसरे पक्ष की दलील सीधे रूप से है कि हमारे से बिना पूछे ये कार्रवाई की गई, प्रशासन की जमीन थी, प्रशासन ने अपनी जमीन वापस ले ली। बात सिर्फ ये है कि आखिर प्रशासन का जो रवैया था, उनका कहना है ये बिल्कुल गलत था, जबकि नोटिस जारी किया गया, 29 जनवरी को नोटिस चिपकाया गया, 8 फरवरी को जब तोड़ने की कार्रवाई हुई वो सबके सामने तस्वीरें हैं। देखिए ये अपने आप में तस्वीरें हैं, सामने घर देख रहे होंगे, यहाँ तमाम घर खाली हो चुके हैं। ये तमाम ऊपर से जो पत्थरों के आप विजुअल देख रहे थे टेलीविजन पे, वो यहीं इन्हीं घरों में से पत्थर चल रहे थे। लगातार पुलिस कार्रवाई कर रही है, छापेमारी टीम लगातार उन लोगों की तलाश कर रही है। इलाके में पोस्टर चिपका दिए गए हैं, उन लोगों की तलाश में, पत्थरबाजों की तलाश में, आगजनी करने वालों की तलाश लगातार पुलिस अपना काम करने में जुटी हुई है।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Haldwani हिंसा के बाद उत्तराखंड पुलिस ने abdul malik और उसकी पत्नी सहित 6 लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया था। अब्दुल को पकड़ने के लिए पुलिस कई जगह छापे भी मार रही थी, लेकिन अब्दुल पुलिस की गिरफ्त में नहीं आ रहा था। वहीं हिंसा के बाद से फरार अब्दुल की कई प्रॉपर्टी भी कुर्क की गई थी। हालांकि अब abdul malik को गिरफ्तार कर लिया गया है और ऐसी उम्मीद है कि पूछताछ में कई सनसनीखेज खुलासे हो सकते हैं। Times Now Navbharat digital की रिपोर्ट।